भारत और साउदी अरब के आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक सम्मन सद्यों पुराने हैं और यह सदेव शवहार्द पुर्ण और मैत्रिपुर्ण रहे हैं हमारे लोगों के बीच के गनिश्ट और निकट संपर्क हमारे देशों के लिए एक सजीव सेतू यानि लिविंग ब्रीज है His Majesty की और Royal Highness आपकी व्यत्तिक दुरुची और मारदर्शन से हमारे द्वीपक्षिय सबंधों में और भी प्रगारता, मधूरता और शक्ति आई है आज 21 सदी में सौधी अरब भारत के सबसे मुल्यवान स्ट्रेटेजिक पांटनर्स में है यह हमारे विश्तुरुत पडोस में है, एक करीबी दोस है और भारत की उर्जा सुरक्षा का महत्वपुन स्रोथ भी है 2016 में साउधी अरब की मेरी यात्रा के दोरान हमने अपने समंधों को विशेश रुप से उर्जा और सुरक्षा के खेत्रों में कई नए आयाम दिये थे आपसे अर्जेंटिना में दो माँ पहले हुई मुलाकात के प्रणाम स्वरु सुरक्षा, व्यापार और निवेश के खेत्रों में हमारी स्टेटेजिक पांटरशिप के सार ने नया विस्तार लिया है मुझे खुशी है कि आपके सुझाव की रुप रिखा के अनुसार हम दी वार्शिक सिखर सम्मिलन और स्टेटेजिक पांटरशिप कमसिल की स्थापना के लिए सहमत हुए हैं इन से हमारे समंधों को मजबूती, गती और प्रगती का लाब मिलेगा फ्रेंट्स आज हमने दीपक्षिय समंधों के सभी विशेओं पर व्यापक और सार्शक चर्चा की है हमने अपने आर्थिक सहयोग को पर ले जाने का निश्य किया है हमारे अर्थतंत्र में साओधी अरब से सौंस्तागत निवेश को सुविधाजनक बनाने के लिए हम एक धाचा स्थापित करने पर सहमत हुए हैं मैं भारत के इंफास्ट्रक्चर में साओधी अरब के निवेश का स्वागत करता हूँ यौर रोयल हाइनेस आपके वीजन 2030 और आपके नित्रुतों में हो रहे आर्थिक सुधार भारत के प्रमुक कारकमों में जैसे मेक इन इंडिया स्टार्ट अप इंडिया के पूरक है हमारे उर्जा सबंधों को स्ट्रेटेजिक पार्टर्शिप में तब्दिल करने का समय आ गया है दुनिया की सबसे बड़ी डिफाइनरी और स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व में सुधी अरब की भागिदारी हमारे उर्जा सबंधों को बायर सेलर रिलेशन से बहुत आगे ले जाती है हम अक्षे उर्जा के ख्षेत्रों में अपने सहयोग को मजबूत करने पर सहमत हुए हैं हम इंटरनेशनल सोलार अलाइंस में सौधी अरब का स्वागत करते हैं परमाणू उर्जा के शांतिपुण उपयोग विशेश रुप से बॉटर डिसलिनेशन और स्वास्थ के लिए हमारे सहयोग का एक और आयाम होंगे विशेश कर अपने स्ट्रेटिजिक वातावरन के संदर्ब में हमने आपसी रक्षा सहयोग को मजबूत करने और उसका विस्तार करने पर भी सफल चर्चा की है पिछले साल भारत साओधी अरब में प्रतिष्ठीत जनाद्रिया समारों में गेस्ट आफ ओनर था आज हमने अपने सांस्कृतिक समंदों को और मजबूत करने का लक्ष रखा है ब्यापार और परियतन को बढ़ाने है तू साओधी अरब के नागरिकों के लिए इवीजा का विस्तार किया जा रहा है भारतियों के लिए हज कोटे में बृद्धी के लिए हम हिज मैजेस्टी और रोयल हाइनेस के बहुत बहुत आभारी है 2.7 मिलियन भारतिय नागरिकों की साओधी अरब में शान्तिपूर्ण और उप्योगी उपस्तिती हमारे बीच एक महत्वपूर्ण कड़ी है रोयल हाइनेस ने साओधी अरब की प्रगती में उनके सकारात्पग योगदान की प्रसमसा की है आपने हमेशा उनकी भलाई का ख्याल रखा है इसके लिए उनका आभार और दुआएं हमेशा हमेशा आपके साथ है फ्रेंट्स पिछले हपते पुलवामा में हुआ बरबर आतंगवादी हमला इस मानोता विरोधी खत्रे से दुनिया पर छाय कहर की एक और क्रोर निशानी है इस खत्रे से प्रभावसाली दंग से निपटने के लिए हम इस बात पर सहमत है कि आतंगवाद को किसी भी प्रकार का समर्थन दे रहे देशों पर सभी संभव दबाव बढ़ाने की आवश्यक्ता है आतंगवाद का इन्फास्टर करना और इसको समर्थन समात्त करना और आतंगवादियों और उनके समर्थनकों को सजाल दिलाना बहुत ही जरूरी है साथी अतिवाद के खिलाप सहयोग और इसके लिए एक मजबूत कारिय योजना की भी जरूरत है ताकि हिंसा और आतंग की ताकते हमारे युवाओं को गुम्रा न कर सके मुझे खुशी है कि साओधी अरब और भारत इस बारे में साजा विचार रखते है फ्रेंट्स पस्टिम एशिया और खाड़ी में शांती और सिर्था सुनिस्थित करने में हमारे दोनों देशों के साजा ही था है आज हमारी बाचित में इस ख्षेतर में हमारे कारियों में तालमेल लाने है और हमारी भागेदारी को तेजी से आगे बढ़ाने पर सहमती हुई है हम इस बात पर भी सहमत हुए है कि काउंटर टर्रिजम समुद्री सुरक्षा और साइबर सुरक्षा जसे ख्षेतरों में और मजबूत दीपक्षिय सहयोग दोनों देशों के लिए लाब प्रद होंगे यौर रोयल हाइनेस आपकी आत्रा ने हमारे रिस्तों के तेज विकास को एक नया आयाम दिया है मैं एक बार फिर हमारे निमंत्रण को स्विकार करने के लिए रोयल हाइनेस का सुक्रिय आदा करता हूँ मैं उनके और प्रतिदीजी मंडल के सभी सदस्यों की भारत में सुखत परवास की कामना भी करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू सर्थ इस नौ मैं प्लेजर तो इन्वाइनेस प्रिंस मुहंबत बिन सल्मान काउंटमेंस ऑफ साओधी अरिबिया तो डिलिवर इस स्टेटमेंट तो इस प्रिस शुक्रान दूनत रर्ईस बहुत बहुत धन्यवाद मानने ये परग्रान विजित है इंडिया के लिए मैं इसे पहले भारत आ चुका हूँ लेकर डेलिगेशन के हेड के हिसाब से ये मेरी पहली विजिट है हमने सुबाही बातचीत की है कि हमारा और साओधी अरब का जो रिलिशन है बहुत हजारों साल पुराना है बलके इतिहास से भी पुराना है और ये जो हमारे रिश्टे हैं हमारे खून में साम शामिल है और इस इन पुराने संबंदों ने पिछले पचास सालों में और परगती हासल की है और उसको मदबूती अता हुई है हमारे पास अभी बहुत सारे आउसर हैं और हमारे हिट जो हैं वो बरावर हैं एक तरह के हैं चाहिए वो एनरजी हो चाहिए अगरी कल्चर हो या टेकनॉलोजी में हो या कल्चर हो या सोशल सेक्टर हो दोनों सरकारे मिलकर हम एक स्टेटेजी बना सकते हैं और कौमन प्लानिंग कर सकते हैं सौधी अरब आप दोहजार सोला में तश्रीफ लाएं और दोहजार सोला के बाद से अभी तक अभी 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 तक बहुत सारी काम्यावियां हमने हासल की हैं और तकरीबन 44 बिलियन डालर का हमने इंवेस्मेंट किया हैं और हम पेट्रो केमिकल्स और दूसरे छेत्रों में भी अब डाइवर्सिवाई कर रहे हैं स्टोरिज में भी हम काम कर रहे हैं और हम हिंदुस्तान के साथ भारत के साथ कोपरेशन करना चाहते हैं इससे हमारे एक नए आयाम मिलेगा एक नए दिशाम में हम आगे बढ़ेंगे हम जानते हैं कि भारत जो आईटी सेक्टर में काफी मजबूत है और हमने हमने साथ अरव में आयते सेक्टर में काफी इंवेस्टमेट किया और उससा में काफी फाइदा बेह वा हम समझते हैं कि भारत में जो अपरचूनिटीज हैं वो entirely से ज्यादा है और हम चाहते हैं के हम साथिय अरभ को साथ मिलकर को दूने दिशेशं के लिए फायधे मन बनाया है दूनों दिशेयों के बीट के जो सम्बें़ हैं भारती जो वर्कर्स हैं साधिय अरब में और जो हएक के लोग कैं़ हिंस दोनों के लिए फायदे की बाते हुरे यहांं तक extremism and terrorism की बात है जो हमारे common concern है हम यह बात बताना चाहते हैं भारत को बताना चाहते हैं कि हम आपके साथ हर तरह का cooperation करेंगे चाहिए वो intelligent share ही हो और ना सिर्फ भारत बलके सारे जो हमारे आसपास हैं सब के साथ मिलकर काम करेंगे जो हमारे आने वाली पीडियों के लिए भविश, रोशन भविश को secure करेंगे हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं आपने जो positive role play किया है मैं भारत का और भारत की सरकार का और यहां के लोगों का बहुत ज़्यादा आपके आपके शने और सत्वाव के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ शखर सुपधार से अधसर का बारत की थे हैं थे और पर जोगे